शिरी नर्सिंग पुरान के 56 वे द्याय में विष्णु मूर्ति की स्थापन की विधी राजा बोले ब्रह्मन आमें शांगर धुश्दारी देदेव नर्सिंग के स्थापन की समस्त उत्तम विधी को सुनना चाता हूं तश्री मारकंडे जी बोले भपाल देद वेशर चक्रमानी भगवान विष्णु के स्थापन की पुन्य दायनी विधी सुनो मैं शास्तर के अंसार उनका वर्णन का रहा हूं प्रिथी पते जो भी इस लोक में भगवान विष्णु की स्थापना करना चाहे उसको चाहिए कि पहले स्थीर संग्यक नक्षत्रों में भूमी शोदन का कारे प्रारंब करें एक प्रुष के ब्रावर अर्थाच साड़े तीन हाथ अत्वाद दो हाथ नीचे तक नीव खोद करके उसमें जल में भीगी हुई कंकर और बारुर हित शुद्ध मिट्टी भार दे राजन फिर उसे ही अधार समझ करके उसके उपर अपनी शक्ति के उंसार पत्थर इंट अत्वा मिट्टी से ग्रे निर्मान विद्या में कुशल कारीकरों के द्वारा मंदर तियार करवा वे में मंदर चारो और से बराबर और चकोर हो उसकी दिवार पत्थर की हो तो बहुत उत्तम पत्थर ना मिलने पर इंटों की ही दिवार बनवाले यदि इंटें भी ना मिल सके तो मिट्टी की ही भीत उठा ले मंदर बहुती सुंदर हो और उसका दर्वाजा पूर की ओर होना चाहिए उस मंदर में अच्छी जाती वाले काट के खंबे लगे हो और उनमें चित्रकला जाने वाले शिल्पियों के द्वारा फाल यक्त वरीक्ष कुमद तथा कमल दल चित्रित कराने चाहिए निरिप च्रेष्ट इस परकार जिसमें संदर किवाल लगे हो और जिसका द्वारपूर दिशा की ओर हो ऐसे बेल बूटों से बड़ी भांती चित्रित भगवान जी का परंद स्वामना मंदर बनवा करके वो दीमानायम डिस्ट पुष शीरिवारे पुरुष के द्वारा बताई हुई पद्धति के अंसार प्रानोक्त दिव प्रतिमा का निर्मान कराए। विद्धान पुष ऐसी प्रतिमा बनवावे जिसकी द्रिष्टी सम हो और जिसके नेत्र कमल दल के समान विशाल हो बोहें ललाट और कपोल संदर हो उसका समस्त विग्रे सडोल और शम्मे हो उसके दोनों होट लाल हो ठोड़ी अधर के नीचे का भग मनोहर तथा कंट संद आर रहों प्रतिमा की बुझाएn चार होनी चाहिएं दो बुझाएं और दो बुझाएं उन् wiem से दाहनी बुझा के हात में सोरे के समान अकारव़ा चक्र धारन कराना चाहिए चक्र की नाभी के चारों और दिवे अरे हो और उसके भी उपर सब बोर से नेमी लगी हो बाए आई और भुजा के हाथ में चिंद्रमा के सुमान शेत कांती में पांच जन्य नमक शंक देना चाहिए, जो डेट्टे के मद को चोन करने वाला और करियान पराद्ध है। और दाहने में कमल धारन किये हो, बाहों में बुजबंद बैने हो, और शेर सुन्दर नाभी तथा त्रिवली से शोबित एम दिव्यत जान पड़ती हो, उसका कठी भाग नितम बजांगे और पिंडरियां मनोहनो हो, वे कमर में मेखला और पीत वस्त से विभूशित हो, प्रुश पूर पक्ष में शोब समय पर उस प्रत्मा की स्थापना करें, मंदर के सामने एक उतम यग्यमंडब बनावे, उसमें चारों और एक एक केक करम से चार दर्वाजे हों, और सारा मंडब चार तोरनों बड़े-बड़े फाटकों से गिरा हो, उसमें सब धन्र के अ भी शेक कराकर, उसके साथ वेदों के पार गामी ब्रामनों को साथ में लिए, उक्तम मंडब में प्रवेश करें, और फिर पंच गवियों से प्रतक प्रतक शनान करावे, इसी परकार गरम जल्द से नहला कर, फिर ठंडे जल्द से शनान करावे, ताद पश्चाथ हल्दी कुम कम आदी का तथा चंदनों का उस पर लेप करे, फिर भुलों की मलाव से भूशित करके, उसे वस्तर धारन करा दे, और पुन्या माचन करके, विदिक रिचाओं से उच्चारन पुरक जल्द से प्रोक्षित करके, बक्त ब्रामनों द्वरा उस भगवत विग्रे को नह लावे, तक बश्चाच शंक बहरी आदी बाजे बजाते हुए, उसे नदी के जल में रखकर साथ या तीन दिनों तक उसे वहां रहने दे, अथा किसी निर्मल जिलाशे या शुद्ध सरोवर में ही रखकर उसकी रिक्षा करे, निरिफ श्रेश इस परकार भगवान जी का जल दिवास कराके ब्रामनों द्वरा उनको उठवावे और पाल की आदी में चड़ा करके, पोर्वत उन्हें माला आदी से भूशित करे, तरंतर नगाणों के धनी और वेद मंतरों के गंभीर घोश के साथ बगवान जी को वहां ले आए और कमलाकार बने हुए शुद्ध मंडब में रखे, वहां पुना शनान कराके विश्नु भक्तो द्वरा उनका श्रिंगार करावे, इसके बाद सोना रित्यक ब्रामनों को विधी पूरक भोजन करावे, उन में से चार ब्रामनों को तो वहां वेद पुरान आदी का सिधाय पाट करना चाहिए, चार विप्र प्रामन के दोरा फूल अक्षत और अन्न से समझत दिशाओं में बली अर्पित करामें, यहें बली इंद्रादी दिवताओं की परसंता के लिए होती है, परतेग दिशा के अधिपती को इंद्र प्रियताओं इत्यादी, रूप से उनके नाम उच्चारन पूरक ही बली दे साइकाल, आधिरात, उशाकाल, तथा सुर्योदे के समय, परतेग दिखपाल को बली अर्पित करने चाहिए, इसके बाद मातरगागनों को बली और ब्रामनों को भार दे, राजन, इसके पश्चाद ये जमान को चाहिए कि भगवान विश्नु के मंदर में एक और बैट करक एक काकरचिस से बार बार पुरुष सुक्त का जब करें, फिर पुरे एक दिन रात बुवास करके शुब लगन में वैं बुद्धिमान पुरुष ब्रामनों को साथ लेके मंदब में जहां प्रतिमा रखी गई हो, उस द्वार से मंदब के भीतर प्रवेश करें, और ब्रा भगवान सुक्त का पाठ करते हैं, उसे महा दिड़ता पुरक स्थापित करें, तर पश्चात आचारे कुशियोक जल से उस देदवेशर भगवान का अभिशेक करें, फिर भगवान जिके समुक अगनी स्थापन करें, अगनी के चारों और यतन पुरक कुश तरन करके पात करमादी संस्कारों की सिध्धी के निमत हवन करें, आचारे को चाय की प्रते क्रिया में, चार चार बार घी किया होती दे, तथा अस्त्र मंत्र अस्त्राइफट, बोलकर दिगबंदगराए, आम त्रातारम इंद्रम इत्याधी मंत्र से अगनी वेदी पर पूरकी ओर घी किया होती दे, परो दिवा इत्याधी मंत्र से दक्षिन दिशा में, और निशाध इत्याधी मंत्र से पश्ची में घृत का हवन करें, याते रुद्र इस मंत्र से उत्तर दिशा में, और परो मात्रया इत्याधी दो सुक्तों द्वरा संपुरन दिशाओं में घी किया ह इस परकार विधिवत हमन करके यदस्या इस मंतर का जब करें और घी से स्विष्ट कृत संग्यक होम करें। तरहनतर रित्यग्यों को उनके सम्मान के अनकूल सादर दक्षना दे। इसके बाद ये जवान अचारे को दो वस्त्र, दो सर्ण में कुंडर और सोने की अंगुठी दे। तथा यदि सामर्थ हो तो इसके अत्रिक्त भी सर्ण दान करें। थिर विद्वान पुरुष यथा संबव एक हज्जार आठ या एक सो आठ अत्वा 21 घड़े चल से भगवान जी को शनान करावे। उस समय शंक और दुन्दभी आदी बाजे बज़ते रहें। वेद मंत्रों का घोश और मंगल पाठ होता रहे। अपनी शक्ति के अंसार जिन पर जोँ आदी के अंकुर निकले हों ऐसी जो और ब्रीही चावल से भरे पात्रों द्वारा तथा दीप, छडी, पताका, छत्र, चवर, तोरन आदी समगरियों के साथ शनान विधी पोर्न कराके वहां भी ब्रामनों को यथा शक्ति दक्षना राजन इस परकार जो भगवान विष्णू की प्रतिष्टा करता है जो सब पापो से मुक्त हो जाता है और मृत्यू के पश्चाथ अपने सहित 21 पीडी के पित्रों को साथ लेके सब परकार के अभुष्णों से भुषित एम विचित्र विमान पर आडूड होके क्रमशे इंद्रादी लोकों में विशेश सम्मान प्राप्त करता है तो अपने बंधुजनों को उन लोकों में रख कर स्यम विष्णू लोक में जा करके परतिष्टित होता है फिर वहां ही भगवत तत्व का ज्यान प्राप्त करके वह विष्णू सरूप में लीन हो जाता है राज जब मनुष्य इस पुरवक्त विधी से प्रिथी पर भगवान नर्सिंग की स्थाब न कर लिता है, तब मृत्यू के बाद वे भगवान विश्णु के उस से नित्य धाम को प्राप्त होता है, जहां रहकर वे पुना संसार में नहीं लोटता। इस परकाद शरी नर्सिंग पराण में परतिष्टा विधी नामक 56 अध्याय पोर्ण हुआ।